महाराष्ट्र में जारी है। खासतौर पर अगर बात करें मुंबई की तो वहाँ पर NCP की बैठक अब से कुछ ही देर बाद होने वाली है शरद पवार के घर पर। वहीं कांग्रेस की कोर कमेटी की बैठक Delhi में शुरू होगी अब से कुछ ही देर बाद। सरकार बनाने को लेकर माथापच्ची तेज हो चुकी है। शिवसेना की भी बैठक हो सकती है अब से कुछ ही देर बाद। वहीं अगर बीजेपी की भी बात करें तो बैठकों का दौर जारी है उनके लिए भी। Mumbai में शिवसेना की मीटिंग 11 बजे बताई जा रही है। वहीं Sanjay raut पहले ही प्रेस कॉन्फ्रेंस में साफ कर चुके हैं कि बीजेपी ने ही 50-50 फॉर्मूले से इनकार किया, बीजेपी ने झूठ बोला और खुद को सरकार गठन से खींच लिया। अब बीजेपी विपक्ष में बैठने की तैयारी करे क्योंकि शिवसेना कमर कस चुकी है कि महाराष्ट्र में सरकार गठन उन्हीं को करना है। इसी को लेकर अब बातचीत कांग्रेस से भी की जा रही है, NCP से भी की जा रही है। NCP नेता शरद पवार ने कहा है कि हम पहले कांग्रेस से बात करेंगे, उसके बाद अपना रुख स्पष्ट करेंगे कि उन्हें सरकार गठन में शामिल होना है नहीं। हालाँकि उन्होंने ये भी कहा है कि अगर शिवसेना को सरकार NCP के साथ मिलकर बनानी है तो पहले उनके मंत्रियों को केंद्र सरकार के मंत्रिमंडल से इस्तीफा देना होगा और इसी कड़ी में Arvind Sawant अपना इस्तीफा पेश कर सकते हैं, ऐसा उन्होंने ट्वीट करके साफ किया। ये तमाम अपडेट्स हम आपको महाराष्ट्र सरकार के गठन से जुड़ी हुई दे रहे हैं। मुस्तफा शेख हमारे संवाददाता सब तमाम जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। मुस्तफा, क्या जानकारी मिल रही है, कब तक ये NCP की बैठक शुरू हो सकती है?
बिल्कुल कुछ ही देर में ये बैठक शुरू होनी है। ये एक आप कह सकते हैं कि एंड मोमेंट पर बुलाई हुई बैठक है, इमरजेंसी बैठक है, जिसमें प्रफुल्ल पटेल और बाकी वरिष्ठ जो नेता हैं NCP के वो शामिल होने जा रहे हैं। और साफ तौर पर कल एक मीटिंग बुलाई तो गई थी, लेकिन जो राजनीतिक स्थिति है जिसमें आप कह सकते हैं कि इन दोनों पार्टियों के बीच में जो समीकरण बनता दिख रहा था उसकी गतिविधियाँ तेज़ हो गई। इसके चलते ये मीटिंग, इमरजेंसी मीटिंग बुलाई गई है और इसमें कई अहम फैसले हो सकते हैं। और अहम फैसले में से एक ये फैसला भी होगा कि क्या जब शिवसेना के जो लोग हैं वो राज्यपाल से मिलने जाते हैं सहमति देने के लिए, सरकार बनाने के लिए, तो क्या उसमें NCP के लोग भी शामिल होंगे? ये सारी चीज़ें जो है ये इस मीटिंग के बाद ही आप कह सकती हैं कि साफ होंगी। लेकिन एक बहुत महत्वपूर्ण मीटिंग है महाराष्ट्र में सरकार बनाने को लेकर के, इतना हम इस वक्त कह सकते हैं। नेहा।
बने रहे हमारे साथ मुस्तफा। इस वक्त अशोक सिंघल हमारे साथ जुड़ गए हैं, वहीं हमारे साथ हिमांशु मिश्रा लगातार बना, बने हुए हैं। कांग्रेस की कोर कमेटी की बैठक अब से कुछ ही देर बाद होनी है, इस पर भी हम आपको अपडेट देते रहेंगे। लेकिन आपको इस बीच बता दें कि लगातार सियासी जोड़ तोड़ जारी है। अशोक सिंघल हमारे संवाददाता इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं। अशोक, हमने कई ऐसे राज्य भी देखे जहां पर एन वक्त पर बीजेपी ने अपनी सरकार बना ली, वहां पर उनका मैंडेट भी नहीं था। यहां पर मैंडेट होने के बावजूद भी बीजेपी ने अपने हाथ खींच लिए हैं। कांग्रेस को तो दूर दूर तक ये कहीं भी आशंका नहीं थी कि वो इस तरह से मेन सीन में आ जाएंगे, फोर फ्रंट में आ जाएंगे और उनसे कहा जाएगा कि शिवसेना और NCP के साथ मिला मिलकर वहां पर सरकार का गठन करें। ऐसे में इस वक्त कांग्रेस के लिए एक मुश्किल की घड़ी, क्योंकि कहीं ना कहीं हम ये देख रहे हैं कि विचारधारा में भी मतभेद है और संजय निरुपम ने तो यहां तक कह दिया है कि अगर ऐसा तालमेल होता है तो काफी घातक हो सकता है कांग्रेस के लिए। अशोक, मेरा ये सवाल आपसे था।
हाँ जी, बताइए, दोबारा सवाल पूछिए।
मैं कह रही थी कि जिस तरह से महाराष्ट्र में हम इस वक्त स्थिति देख रहे हैं, कांग्रेस को तो दूर दूर तक ये आशंका नहीं थी कि वो इस तरह से फोर फ्रंट में आ जाएंगे, मुख्य पूरी लाइमलाइट में आ जाएंगे और उनसे ही कहा जाएगा कि वो NCP और शिवसेना के साथ मिलकर सरकार का गठन करें। ऐसे में उनके लिए एक बेहद पेचीदा स्थिति, क्योंकि संजय निरुपम तो यहां तक कह चुके हैं कि कांग्रेस के लिए घातक हो सकता है, विचारधारा में मतभेद है।
देखिए, मैं आपका सवाल ठीक से सुन नहीं पा रहा हूँ, लेकिन मैं बता देता हूँ स्थिति क्या है। लेकिन जो हालात बने हैं महाराष्ट्र में, और बीजेपी और शिवसेना दोनों अलग अलग हो गए हैं। ग्यारह बजे उनके जो सेंटर में मिनिस्ट्री हैं Arvind Sawant, वो भी इस्तीफा दे सकते हैं। ग्यारह बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई है, लेकिन क्योंकि दोनों के रास्ते अलग अलग हो गए शिवसेना बीजेपी के। जहां तक बात कांग्रेस की है, कांग्रेस के जो विधायक है महाराष्ट्र के, उनकी तरफ से एक दबाव है कि हमको महाराष्ट्र में सरकार बनानी चाहिए। हालांकि सेंट्रल लीडरशिप जो वहाँ के प्रभारी हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, वो नहीं चाहते थे कि शिवसेना के साथ उनको जाना चाहिए, समर्थन देना चाहिए सरकार बनाने के लिए। लेकिन जो विधायकों का दबाव है वहाँ के, उसको देखते हुए अब Delhi में बैठक बुलाई गई है सोनिया गांधी के घर पर, और जो विधायकों का फीडबैक है, जो उनकी इच्छा है, वो आलाकमान को बताया जाएगा। उसके बाद निर्णय लिया जाएगा कि शिवसेना को समर्थन देना है या नहीं देना है महाराष्ट्र में सरकार फॉर्मेशन को लेके। लेकिन डर ये भी है कांग्रेस को कि अगर समर्थन नहीं देते हैं या सरकार बनाने के लिए साथ नहीं बढ़ते हैं तो कहीं ना कहीं कांग्रेस के विधायक टूट ना जाए। स्थितियां बदली हैं राजनीतिक, उसको देखते हुए, और सबने कहा है कि पुरानी दुश्मनी छोड़ करके।
ठीक है, आपके पास लौटेंगे लौटेंगे आपके पास। इस वक्त की बड़ी खबर बता दें कि जो विधायक हैं कांग्रेस के, उनका ये कहना है कि किसी भी कीमत पर कांग्रेस शिवसेना का साथ दे। कांग्रेस विधायकों ने अपनी चाहत बयां की है। उन्होंने कहा है कि महाराष्ट्र में सरकार बनाने को लेकर कांग्रेस आगे आए, शिवसेना के साथ हाथ मिलाए और किसी भी कीमत पर वहां पर सरकार बनाने में साथ दे। अशोक, यहां पर तो पूरी स्थिति बदल गई है। महाराष्ट्र में जो कांग्रेस के विधायक हैं अब वो पूरी तरह से इस बात के पक्ष में है कि किसी भी कीमत में, किसी भी सूरत हाल में कांग्रेस को शिवसेना को समर्थन देना चाहिए और वहां पर सरकार बनानी चाहिए, सरकार में अपना पूरा सहयोग देना चाहिए।
मैं भी तो आपको यही बता रहा था कि कांग्रेस के जो विधायक हैं महाराष्ट्र के, वो चाहते हैं कि सरकार फॉर्मेशन किया जाए, शिवसेना के साथ जाए। सेंट्रल लीडरशिप नहीं चाहती थी, जो वहाँ के प्रभारी मल्लिकार्जुन खड़गे नहीं चाहते थे, लेकिन कांग्रेस के जो विधायक हैं उनको उनके दबाव को देखते हुए Delhi में बैठक बुलाई गई सोनिया गांधी को जो टॉप लीडर्स की, उसमें ये फीडबैक देंगे कि वहाँ के विधायक क्या चाहते हैं, उसके बाद निर्णय लिया जाएगा। दबाव जरूर है वहाँ के महाराष्ट्र का, महाराष्ट्र के कांग्रेस के विधायकों का, इसीलिए ये बैठक Delhi में बुलाई गई है। लेकिन अब जो बदले हुए हालात है राजनीतिक, उसमें NCP भी चाहती है कि एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बना करके वहां पर शिवसेना की सरकार के साथ जाया जाए, शिवसेना के साथ जाया जाए, क्योंकि बीजेपी विपक्ष में बैठ रही है, बीजेपी के साथ शिवसेना अब दोनों के रास्ते अलग हो गए हैं, सेंटर से भी मंत्री विड्रॉ किया जा रहा है। तो इस हालात में शिवसेना चाहती है कि महाराष्ट्र के लोग ये चाहते हैं सरकार बनाई जाए। मैंडेट बीजेपी और शिवसेना को मिला था, NCP भी कह चुके हैं, कांग्रेस भी कह चुके हैं, लेकिन बदली हुई परिस्थितियों में और कांग्रेस के विधायकों की इच्छा के हिसाब को देखते हुए, वहां के विधायकों का दबाव को देखते हुए कांग्रेस के आलाकमान के ऊपर भी एक दबाव है कि अब शिवसेना के साथ जाया जाए, NCP के साथ जाया जाए सरकार फॉर्मेशन को लेकर के। इसी को लेकर ये Delhi में सोनिया गांधी के घर पे बैठक बुलाई गई है। उसके बाद ये फाइनल निर्णय लिया जाएगा कि NCP, शिवसेना और कांग्रेस मिलकर सरकार बनाए, एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम को देखते हुए और बदले हुए हालात में ये ये चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं।
बने रहिए हमारे साथ अशोक, यहाँ पर अहम जानकारी देते हुए कि किसी भी कीमत पर, किसी भी हाल में कांग्रेस के विधायक महाराष्ट्र में कह रहे हैं कि हमें सरकार गठन में शामिल होना चाहिए। इसी को लेकर कांग्रेस कोर कमेटी की बैठक Delhi में होगी और आला कमान पर फैसला छोड़ दिया गया है, ये खड़गे पहले ही साफ कर चुके हैं। चवालीस में से सैंतीस एमएलए शिवसेना को समर्थन के पक्ष में है। शरद कुमार हमारे संवाददाता इस वक्त जयपुर से हमारे साथ जुड़ गए हैं। जयपुर में किस तरह की हलचल है शरद, क्योंकि जो कहा जा रहा है, जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक अब कांग्रेस के विधायक जो महाराष्ट्र से हैं वो पूरी तरह से दबाव डाल रहे हैं कि हमें सरकार गठन में शामिल होना है। चवालीस में से सैंतीस इस बात पर राजी हैं कि बिना शर्त समर्थन दे दिया जाए।
आ, बिल्कुल नेहा, जिस तरह के यहाँ पर दो दिन से हलचल रही है उसमें ये कहा जा रहा है कि विधायक चाह रहे हैं कि बहुत दिन सत्ता से दूर रहे हैं, अब सत्ता में भागीदारी हो। और अभी अभी जो कांग्रेस के विधायक हैं हुसैन दलवई, वो बाहर आकर बोले हैं कि मनमोहन सिंह सरकार में बहुत अच्छा काम हुआ, उस वक्त शिवसेना की सरकार थी, वहां पर बहुत मदद की है कांग्रेस की सरकार ने शिवसेना को आ, आ, सरकार चलाने में। तो जिस तरह से की भाषा बोली गई है यहाँ पर कांग्रेस के विधायकों द्वारा शिवसेना के पक्ष में, उसे साफ साफ जाहिर है कि यहाँ पर जो विधायक हैं, चौवालीस विधायक हैं, उनके मन में है कि सरकार में हिस्सेदारी की जाए। और यही बात, इसी बात को लेकर मल्लिकार्जुन खड़गे खड़गे जो हैं वो कांग्रेस की अध्यक्षा सोनिया गांधी से मिलने गए हैं कि विधायकों की मंशा है कि सरकार में हिस्सेदारी हो, किस तरह हो, क्या शर्त हो, इन चीज़ों को लेकर सब कुछ सोनिया गांधी पर छोड़ा गया है। कल बैठक हुई थी, उस बैठक में भी ज़्यादातर विधायकों ने कहा कि सरकार बनाना चाहिए, हमें राष्ट्रपति शासन की तरफ नहीं जाना चाहिए, दोबारा से चुनाव में जाना ठीक नहीं रहेगा। और इसी बात को लेकर कल कहा जा रहा था कि कोई सोनिया गांधी का संदेश आ सकता है, लेकिन Delhi में तय किया गया कि वहीं पर बैठक हो और वहीं पर जो कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं उनके साथ सोनिया गांधी सलाह करके इन विधायकों को बताया कि क्या करना है। लेकिन कुल मिलाकर कहा जाए तो विधायकों की ऐसी राय है कि सरकार बनाई जाए शिवसेना के साथ मिलकर, बनाने में कोई दिक्कत नहीं है, वहां पर पार्टी को फिर से खड़ा करने में मदद मिलेगी। मुंबई हो, महाराष्ट्र के अन्य इलाकों में पार्टी में जान आएगी, क्योंकि कार्यकर्ता निराश हैं, उदास हैं, पार्टी को फिर से खड़ा करने के लिए भी सरकार में रहने की जरूरत है। तो कुल मिलाकर कहा जाए कि जिस तरह से आज सुबह शिवसेना के पक्ष में बजाबते आकर यहाँ पर कांग्रेस के विधायक ने बोला है, उसे साफ है कि इन लोगों की मंशा है कि ये सरकार बनाना चाहते हैं और यही बात मल्लिकार्जुन खड़गे सोनिया गांधी को बताने गए हैं। क्या शर्त क्या होगी, वो शर्तें कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी को तय करनी है। उसके बाद कहा जा रहा है कि किसी भी वक्त अगर सहमति बन जाती है तो किसी भी वक्त यहाँ से कांग्रेस के सभी विधायक महाराष्ट्र के लिए रवाना हो जाएंगे। अंतर गाड़ियां पहुंच गई है, इनकी जाने की व्यवस्था भी की जा रही है। जैसे ही दिल्ली से ग्रीन सिग्नल मिलता है यहाँ से ये रवाना हो जाएंगे। जी नेहा।
बने रहिए हमारे साथ शरद, आपके पास लौटेंगे, तमाम जानकारी आपसे लेंगे। इस बीच आपको ये भी बता दें कि लगातार यहाँ पर मीटिंग्स का दौर जारी है। महाराष्ट्र में सरकार गठन को लेकर इस वक्त हलचल तेज हो चुकी है। हम आपको दिखा दें कि कांग्रेस दफ्तर के बाहर इस वक्त एक के बाद एक विधायकों के आने का सिलसिला जारी है। वहीं मल्लिकार्जुन खड़गे भी कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी से मुलाकात करेंगे और जानकारी देंगे कि 44 में से 37 विधायक बिना शर्त के राजी हो गए हैं और उनका ये कहना है कि बिना किसी शर्त के शिवसेना को सपोर्ट किया जाए। कांग्रेस के तरफ से क्या पक्ष रखा जा रहा है, सुनिए।
See, repeatedly we are telling, people have given a mandate to sit in opposition. So at present, the same position status is there. I don't want to tell beyond that.
अगर भारतीय जनता पार्टी महाराष्ट्र की वर्तमान राजनीतिक संकट में सरकार नहीं बना पाती है तो निश्चित तौर पर राज्यपाल की तरफ से कांग्रेस और राष्ट्रवादी कांग्रेस को एक न्योता भेजा जाएगा। उस न्योते को पूरी नम्रता से ठुकरा देने में राजनीतिक हित है हमारा, क्योंकि कांग्रेस और राष्ट्रवादी कांग्रेस की कोई भी सरकार जो बनाने की बात आ रही है वो महज कल्पना है। अगर इस कल्पना को यथार्थ में परिवर्तित करना है तो बगैर शिवसेना के सहयोग के नहीं हो पाएगा और शिवसेना का सहयोग लेना कांग्रेस के लिए घातक होगा।
तक शिवसेना इस गठबंधन से बाहर नहीं निकलती है तब तक ये जो राजनीतिक जो प्रसंग निर्माण हुआ है इसमें कोई अल्टीमेट फैसला नहीं हो सकता है जब तक शिवसेना अपना फैसला नहीं करती।
NCP के नेता अजीत पवार इस वक्त क्या कह रहे हैं, सुनिए।
தேர்தல் கமிஷன் கண்ணியத்தோடு எந்தவித தவறுக்கும் இடம் கொடுத்து விடாமல் அவர் காட்டிய வழியில் நடைபோட வேண்டும் என்பதுதான். அப்படி நடைபோட்டால்தான்.